आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से dendritic cells एक्टिवेट होती हैं, बैक्टीरिया, फंगस, वायरसेस और वॉर्म्स किस तरह से dendritic cells के साथ इंटरेक्ट करते हैं, किस तरह से Toll like receptor activate होते हैं और output in the form of cytokines किस तरह रहती है। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से टी सेल एक्टिवेट होती हैं। इस वीडियो में दोस्तों मैं कोशिश करूंगा कि जो dendritic cell का फंक्शन है वो पूरी तरह से आपको बता सकूं और इसका रोल जो है इन्नेट इम्यून सिस्टम में क्या रहता है वो भी डिस्क्राइब कर सकूं। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल का कंटेंट आपको पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आज के टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि जो dendritic cell है वो किस तरह से एक सिग्नलिंग पाथवे एक्टिवेट करते हैं और अलग-अलग जो पैथोजेंस होते हैं जैसे बैक्टीरिया, वायरसेस और वॉर्म्स हो गए, वो किस तरह से सिग्नलिंग को एक्टिवेट करते हैं। तो इसमें हम बेसिकली dendritic cell के रोल को डिस्कस करेंगे इन डिटेल और आपको यहाँ से पता लगेगा कि dendritic cell कितनी इंपॉर्टेंट होती है हमारे इन्नेट इम्यून सिस्टम के लिए। और इसमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से मॉलिक्यूल्स जो हैं वो इन्वॉल्व हैं। तो ये आपके सामने जो है मैंने स्ट्रक्चर बना लिया है dendritic cell का और एक सेंटर में एक न्यूक्लियस बना रहा हूँ मैं, क्योंकि सारे जो पाथवेज होते हैं वो न्यूक्लियस से ही डायरेक्टेड होते हैं। तो आउटसाइड सिग्नल आएगा। तो सबसे पहले जो सिग्नल यहाँ पे मैं बना रहा हूँ वो बैक्टीरिया से मिलेगा dendritic cell को। तो बैक्टीरिया किन रिसेप्टर के साथ एक्टिवेट करता है, इंटरेक्ट करता है और एक्टिवेशन करता है, वो है Toll like receptors. और इसके केस में toll like receptor 4 and 5 ये इंपॉर्टेंट होते हैं बैक्टीरिया के केस में। और जब सिग्नल जो है इनसाइड dendritic cell जाता है और वाया न्यूक्लियस जो होता है उसकी प्रोसेसिंग होके जो सिग्नल जो है उसकी आउटपुट रहती है in the form of a particular cytokine, और वो है Cytokine इंटरल्यूकिन 12। और इंटरल्यूकिन 12 का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इन्नेट इम्यून सिस्टम में। अब दूसरे पैथोजन की बात करते हैं, वो है वायरस। वायरस किस तरह से जो है dendritic cell को एक्टिवेट करता है। इसमें वायरस की सबसे पहले प्रोसेसिंग होती है वाया Toll like receptor, लेकिन इसमें अलग Toll like receptor होते हैं, वो है 3, 7 एंड 9। ये आपको याद रखना है। वायरसेस के केस में एंडोसोमल Toll like receptors होते हैं और वो IL-12 की प्रोडक्शन करेंगे, same in case of, as in case of bacteria.
और साथ ही साथ वो क्या करेंगे, वाया एमएचसी मॉलिक्यूल्स जो हैं वो प्रोसेस करते हैं, एमएचसी मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो कैरी आउट करते हैं antigenic molecule to the surface, और वहाँ से जो है फिर Dendritic cell एक्टिवेट करती है नाइव टी सेल को। अगर आपने मेरे वो वीडियो देखे हैं जिसमें मैं टी सेल एक्टिवेशन की बात करता हूं तो आपको थोड़ा बहुत क्लियर हो जाएगा, अगर नहीं देखे हैं तो आप उनको ज़रूर देखिए। तो ये देखिए यहाँ पे मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, एन से जो नाइव टी सेल है वो एक्टिवेट हो रही है क्योंकि वायरस के कंपोनेंट जो है वो Dendritic cell ने प्रेजेंट किया है टू नाइव टी सेल, और नाइव टी सेल जो है वो डिफ्रेंशिएट हो रही है टी एच वन टी सेल में, जो कि फर्दर इंटरफेरॉन गामा की प्रोडक्शन करेगी। और इंटरफेरॉन गामा क्या फंक्शन होता है ये आपको अभी तक जो है क्लियर हो जाना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है एंटीवायरल Immune system केस में। अब आते हैं थर्ड इंपॉर्टेंट पैथोजन के केस में, वो है फंजाई। और फंजाई केस में क्या होता है कि एक रिसेप्टर होता है on the surface of dendritic cell, उसको कहते हैं डेक्टिन। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, रिसेप्टर का स्ट्रक्चर मैंने बना लिया है, उसका नाम लिख लेता हूँ डेक्टिन। वाया दिस रिसेप्टर क्या होगा, सिग्नल की प्रोसेसिंग होगी और आउटपुट होगी in the form of cytokines. और कौन कौन से इंपॉर्टेंट साइटोकाइंस होंगे इसके केस में, इसके केस में होंगे आप, आपके पास I L six, I L twenty three, और साथ ही साथ जो है नाइव टी सेल की एक्टिवेशन भी होगी, same as in case of virus. तो उस, उसके केस में क्या होगा कि एक अलग सबसेट एक्टिवेट, एक्टिवेशन, एक अलग सबसेट की एक्टिवेशन होगी ऑफ द टी सेल. और मैं यहाँ पे आपको बता दूं उसके केस में होती है टी एच वन बैक्टीरिया केस में, और इसके केस में टी एच सेवनटीन, और ये Regulatory T cells भी इसको कहते हैं, और इसको टी एच सेवनटीन इसलिए कहा गया क्योंकि ये I L seventeen के प्रोडक्शन जो है वो करते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट हमारा जो है पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म, वो है हेलमिंथ। उसके केस में क्या होता है कि Toll like receptor अगेन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और टू एंड सिक्स ये इंपॉर्टेंट Toll like receptor हैं जो हेलमिंथ्स के केस में होते हैं, और अगेन आउटपुट होगी in the form of cytokines, और इसके केस में I L ten and T G F beta ये इंपॉर्टेंट साइटोकाइंस होते हैं जो रिलीज होते हैं, और साथ ही साथ इसकी भी एंटीजेनिक प्रोसेसिंग होती है और जो है नाइव टी सेल की एक्टिवेशन होती है। और मैं इसमें बताऊंगा कि कौन सी जो टी सेल एक्टिवेट होगी, आप गेस कर सकते हैं। अगर आप कर सकते हैं तो इसका मतलब है कि आपकी इम्यूनोलॉजी बहुत अच्छी है। इसके केस में होती है टी एच टू सेल की एक्टिवेशन, जो कि फर्दर जो है I L four, I L five और I L thirteen की प्रोडक्शन करती है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे पूरा मैकेनिज्म मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स जो हैं वाया Toll like receptor जो एक सिग्नलिंग पाथवे एक्टिवेट करते हैं। यहाँ पे हम इंटरमीडिएटरी मॉलिक्यूल में नहीं जा रहे हैं क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है फिर।
और आप देख रहे हैं यहाँ पे किस तरह से जो है वो सरफेस प्रोटीन्स जो कि Toll like receptor हैं, वो फर्दर सिग्नल को प्रोसेस करके in the form of cytokines और in the form of antigenic processing अलग अलग सेल्स को एक्टिवेट कर रहे हैं। तो Dendritic cell का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, ये आपको याद रखना है। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है इम्यून सिस्टम में। अगर आप रिसर्च कर रहे हैं तो भी आपको पता होना चाहिए कि Dendritic cell का क्या रोल है, और अगर आपकी कोई हाइपोथेसिस है, किसी इन्फेक्शन को आप स्टडी कर रहे हैं, तो आपको इन प्रोटीन के बारे में पता होना ज़रूरी है ताकि जो है आप इनका एक्सप्रेशन चेक कर सकें। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जो है ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। इसमें जो जो पाथवेज मैंने आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश की, आपको बताने की कोशिश की बैक्टीरिया किस तरह से रिएक्ट करता है Dendritic cells के साथ, और viruses, fungus as well as हमने वॉर्म्स के बारे में भी डिस्कशन करने की कोशिश की। तो उम्मीद करता हूं कि आपको जो है थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा कि Dendritic cell का फंक्शन क्या रहता है और इस वीडियो से आपको सही जानकारी मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल का कंटेंट आपको पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों।